Good morning student, class twelfth. आज हम करेंगे मैथ्स में chapter number 2 inverse trigonometric function. आज हम स्टार्टिंग में थोड़े से उसके बेसिक फॉर्मूले देखेंगे, फिर हम नेक्स्ट वीडियो से उसके क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे। तो हम सबसे पहले बेसिक फॉर्मूले पे एक नज़र डाल देंगे कि हमने इसके पहले ट्रिग्नोमेट्रिक से रिलेटेड कौन से फॉर्मूले पढ़े थे, अब थोड़े बहुत कौन से फॉर्मूले अप्लाई कर रहे हैं। तो हम आज उसका थोड़ा सा रिवीजन देख लेते हैं कि फॉर्मूले क्या-क्या होते हैं trigonometric function के। ठीक है, देखिए रेसिप्रोकल आइडेंटिटीज, राइट, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ी थी कि साइन थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, वन बाय कॉसेक थीटा। अब साथ सोच रहे होंगे कि ये सी एस सी लिखा है, इट मीन्स इसका मतलब होता है कॉसेक थीटा। क्लियर, मतलब ये होता है कॉसेक थीटा, मतलब साइन थीटा इक्वल्स टू होता है वन अपॉन में cos theta, cos theta equals to होता है वन अपॉन में sec theta, tan theta equals to होता है वन बाय कॉट थीटा। ये रेसिप्रोकल आइडेंटिटीज है। क्लियर, नाउ द नेक्स्ट, ये तीन रेसिप्रोकल प्रॉपर्टी थी। नाउ द तीन नेक्स्ट और reciprocal identities. Cosec A equals to होता है वन बाय साइन ए। अब हमने इसके पहले की जो आइडेंटिटी करी थी वहाँ थीटा था, अब हम देख रहे हैं कि हमारे एंगल की प्लेस पे क्या आ गया, ए। मतलब एंगल की प्लेस पे कुछ भी हो डजेंट मैटर, सिंबल से फ़र्क नहीं पड़ता है, आइडेंटिटी एज इट इज़ ही रहेगी। मतलब कॉसेक ए इक्वल्स टू होता है वन अपॉन में sine A, sec A equals to होता है वन अपॉन में cos A, cot A equals to होता है वन बाय टेन ए। मतलब ये छः रेसिप्रोकल आइडेंटिटीज है, एक ये वाली तीन और एक ये वाली तीन, जो कि ये आइडेंटिटीज आपने क्लास नाइन टेंथ में रीड करी थी। Next ratio identity, tan A equals to क्या होता है, साइन ए अपॉन में कॉस ए, और टेन का उल्टा कौन होता है, अपोजिट रेसिप्रोकल कौन होता है, कॉट। तो एज इट इज जो साइन और कॉस है वो कॉस और साइन हो जाएगा, यहाँ पे भी अपोजिट हो जाएगा। मतलब cot A equals to identity क्या हो जाएगी, कॉस ए अपॉन में साइन ए। Clear. Now the next Pythagoras, Pythagoras identities, right, जो कि ये टेंथ क्लास में ऑलरेडी आप इसको प्रूफ कर चुके हैं। वहाँ थीटा से करा है, यहाँ पे एंगल साइन लिखा हुआ है। सबसे पहली आइडेंटिटी जो कि सबसे ज़्यादा यूज होती है, sine square A plus cos square A equals to कितना हो जाएगा, वन। मतलब sine square A plus cos square A equals to one, ये आइडेंटिटी है। Second identity is one plus tan square A equals to sec square A, ये आइडेंटिटी होती है। One plus tan square A equals to sec square A. Clear. Now the third identity, one plus cot square A equals to कितना हो जाएगा? कोसेक स्क्वायर ए, राइट। तो यहाँ पे टोटल कितनी आइडेंटिटी है? थ्री। कौन कौन सी? Sine square A plus cos square A कितनी होती है? One. Second is one plus tan square A equals to sec square A. Third is one plus cot square A equals to cosec square A. Clear. Now the next, next the sum identity, right. ये भी आपने इलेवेंथ क्लास में रीड करी थी। Sine in bracket A plus B, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका? Sine A cos B plus cos A sine B, right. ये सबसे फर्स्ट फॉर्मूला है आपका। Clear. As it is sum बोला है तो सिर्फ सम सम वाले लेंगे। साइन में ए प्लस बी, कॉस में ए प्लस बी और टेन में A plus B, right. Cos A plus B का क्या हो जाएगा? Cos A cos B minus sine A sine B. Clear. फिर टेन में देखते हैं, टेन ए प्लस बी का क्या होता है? Tan A plus tan B upon में one minus tan A tan B. मतलब यहाँ पे तीन टोटल आइडेंटिटी है, sine A plus B, cos A plus B और tan A plus B. Now the next, the difference identity. It means कि जो इसके पहले की आइडेंटिटी थी वो सारी की सारी आइडेंटिटी हमारी प्लस में थी। अब माइनस में देख लेते हैं कि माइनस में इसका फॉर्मूला क्या होता है, राइट। सबसे first identity is sine A minus B equals to कितना हो जाएगा? Sine A cos B minus cos A sine B. Clear. Now the next identity is cos A minus B. Cos A minus B क्या आइडेंटिटी होगी? Cos A cos B plus sine A sine B, ये आइडेंटिटी है। मतलब इसके वाले पहले में जब यहाँ प्लस होता था तो यहाँ माइनस आता था, अब यहाँ माइनस है तो यहाँ क्या आ जाएगा? प्लस आ जाएगा। Clear. Now the third identity is tan A minus B is equals to tan A minus tan B upon में one plus tan A tan B. Clear. मतलब यहाँ पर भी इसकी डिफरेंस की कितनी आइडेंटिटी है? थ्री। एक तो साइन ए माइनस बी, एक कॉस ए माइनस बी और एक टेन ए माइनस बी की।
Now the next, the double angle identity. Double angle मतलब जब बोलते हैं या तो इसको हम डबल एंगल भी बोल सकते हैं या फिर हाफ एंगल भी बोल सकते हैं। मतलब एंगल को क्या करना है हमें, हाफ करना है। क्लियर? एंगल को हमें क्या करना है, हाफ करना है। ठीक। साइन टू ए तो क्या हो जाएगा, two sine A cos A. अब डबल मतलब यहाँ पे जो एंगल है उसका डबल कर दो, या फिर हाफ एंगल बोल रहे तो यहाँ पे जो एंगल है उसका क्या कर दो, हाफ कर दो। मीनिंग समझ में आया? या तो इसको डबल एंगल भी बोल सकते हैं या हाफ एंगल आइडेंटिटीज भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे साइन टू ए का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two sine A cos A, right. ये फर्स्ट आइडेंटिटी है। कॉस टू ए, तो कॉस टू ए के यहाँ पे मैंने कितने फॉर्मूले लिखे, तीन। Now the first formula is cos square A minus sine square A, second is two cos square A minus one, third is one minus two sine square A. ये तीनों फॉर्मूले किसके हैं, कॉस टू ए के। Now the third is tan two A. Tan two A का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, टू टेन ए अपॉन में one minus tan square A. तो ये हाफ एंगल और डबल एंगल की ये प्रॉपर्टीज थी, ठीक है। Now the next inverse trigonometric फॉर्मूले। अब थोड़े से inverse trigonometric फॉर्मूले क्या होते हैं, आज जो हम चैप्टर सेकेंड स्टार्ट करेंगे उस चैप्टर नंबर सेकेंड में ये सिक्स स्टार्टिंग के फॉर्मूले हैं। क्लियर? इससे आप प्रिंसिपल वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो। देखिए first formula is sine inverse minus x, मतलब अगर ब्रैकेट के अंदर एंगल आपका माइनस में गिवन हो तो फॉर्मूला क्या होगा, साइन इनवर्स माइनस एक्स कितना हो जाएगा, minus sine inverse x. Clear? Second is cos inverse minus x, मतलब सारे के साथ हम माइनस एक्स देखेंगे और उसका मीनिंग क्या होता है वो बताएँगे, right. Cos inverse minus x, इसका फॉर्मूला होता है pi minus cos inverse x, मतलब साइन के साथ पाई नहीं लगता है लेकिन कॉस के साथ पाई लगेगा, तो ये हो जाएगा pi minus cos inverse x. Third is tan inverse minus x, तो क्या हो जाएगा, minus tan inverse x. Clear? Minus tan inverse x हो जाएगा। Fourth is cosec inverse minus x, Equals to कितना हो जाएगा? Minus cosec inverse x. Clear? Fifth is sec inverse minus x कितना हो जाएगा? Equals to pi minus sec inverse x. मतलब इसके साथ भी क्या लग गया यहाँ पे? Pi. And the last cot inverse minus x equals to pi minus cot inverse x. मतलब आपके पास टोटल यहाँ पे इनवर्स की छः आइडेंटिटी है और इस छः आइडेंटिटी में से तीन के साथ पाई लगता है और तीन के साथ पाई नहीं लगता है। तो तीन किस किस के साथ पाई लगता है? एक कॉस के साथ पाई लगता है, सेक के साथ लगता है और किसके साथ लगता है? कॉट के साथ। ये तीन ऐसे हैं इनवर्स फंक्शन जिसके साथ पाई यहाँ पे अप्लाई होता है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले, कुछ और बेसिक फॉर्मूले हैं जो सम को प्रूफ या कैलकुलेट करने में बहुत काम आएंगे। Now the first identity is sine inverse x plus cos inverse x equals to pi by 2। ये सबसे पहली प्रॉपर्टी है, right. Now the second case, tan inverse x plus cot inverse x equals to pi by 2। Third, sec inverse x plus cosec inverse x again pi by 2। मतलब इन तीनों का मतलब ये है कि जब साइन और कॉस की पेयरिंग होगी इनवर्स के साथ और ये वाले दोनों एंगल सेम हो, एंगल कुछ भी हो, दोनों एक्स हो, दोनों ए हो, दोनों थीटा हो, दोनों 90 हो, दोनों 40 हो, एंगल कुछ भी हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट दोनों के एंगल सेम होना चाहिए। जब साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स के ये दोनों एंगल सेम हो, तब आप डायरेक्ट आंख बंद करके इसकी प्लेस पे क्या रख सकते हो? पाई बाय टू डायरेक्ट रख सकते हो। क्लियर? मतलब sine inverse x plus cos inverse x कितना हो जाएगा? Pi by two. अब आप चाहो तो इसकी अलग-अलग ब्रेक करके भी आइडेंटिटी बना सकते हो कि कॉस इनवर्स एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पाई बाय टू, ये इधर राइट साइड गया तो माइनस हो जाएगा, या साइन इधर ही है तो कॉस चले जाएगा, मतलब ऐसी टोटल इसकी तीन हो जाएगी, इसकी थ्री और इसकी थ्री, ऐसी अलग-अलग प्रॉपर्टी। तो सेम जैसे ही टेन इनवर्स और कॉट इनवर्स के साथ ये जो दो एंगल जब भी सेम होंगे उसकी प्लेस पे कितना आएगा? Pi by two. As it is sec inverse x plus cosec inverse x हो तो इसकी प्लेस पे कितना आ जाएगा? Pi by two. Clear?
अब inverse trigonometric function जो रेसिप्रोकल होते थे उसके अकॉर्डिंग, जब sine inverse one by x हो तो ये क्या हो जाएगा? कॉसेक इनवर्स एक्स, और जब यहाँ वन बाई एक्स होगा तो यहाँ क्या आ जाएगा? X. As it is cos inverse one by x हो तो कितना आएगा? सेक इनवर्स एक्स, क्लियर। और tan inverse one by x हो तो कितना हो जाएगा? कॉट इनवर्स एक्स। ये तीन आइडेंटिटी है, राइट। नाउ द ये आइडेंटिटी, जैसे हमने tan x plus tan y का फॉर्मूला दिखा था, टेन एक्स प्लस वाई का, सेम एज इट इज़ यहाँ पर भी tan inverse x plus tan inverse y, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Tan inverse in bracket x plus y upon में one minus x y, clear, ये फॉर्मूला हो जाएगा। और जब tan inverse x minus tan inverse y हो तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Tan inverse in bracket x minus y divided by one plus x y. मतलब यहाँ पे कितनी है टेन की? टोटल टू आइडेंटिटी है। Now the again first identity is tan inverse x plus tan inverse y equals to tan inverse in bracket x plus y upon में one minus x y. Now the second property is tan inverse x, tan inverse x minus tan inverse y equals to tan inverse in bracket x minus y divided by one plus x y. मतलब यहाँ पे फाइनली ये कितनी प्रॉपर्टी है? दो प्रॉपर्टी है। Inverse trigonometric फॉर्मूले टू टेन इनवर्स एक्स क्या फॉर्मूला हो जाएगा? Sine inverse in bracket two x upon में one plus x square. Two tan inverse x equals to cos inverse in bracket one minus, यहाँ पे ये एक्स स्क्वायर है, एक्स टू लिखा है, one minus x square upon में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये सेकेंड प्रॉपर्टी है। Third, two tan inverse x equals to tan inverse two x upon में वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका लेफ्ट साइड सभी टू टेन इनवर्स एक्स है, तो रस सही है ये, क्योंकि टू टेन इनवर्स के तीन फॉर्मूले हैं। जब हम सबको प्रूफ करेंगे या कुछ डिराइव करेंगे तो हम पहले क्वेश्चन में देखेंगे कि अगर हमें प्रूफ करना है तो अगर साइन में करना हो तो हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ये कॉस में करना हो तो ये, और टेन में करना हो तो ये। मतलब डिपेंड करेगा हमारे ऊपर कि हम टू टेन इनवर्स के कितने और कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Thank you.